हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। इस वीडियो में हम लोग अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा के Model paper को लेके लेके डिस्कस करेंगे और इसमें जो है आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी और मैथमेटिक्स के साथ साथ CURRENT AFFAIRS के भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सारे प्रश्न बहुत ही सावधानी से परीक्षा के पैटर्न और सिलेबस के अनुसार चुने गए हैं, यानी कि ये सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, परीक्षा में पूछे भी जा सकते हैं। पूरे वीडियो को आप सावधानी से देखिएगा। साथ ही साथ ये पी डी एफ भी आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी और इसको आप कहाँ से प्राप्त करेंगे ये मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो और पहला सवाल है आपके लिए, भारतवर्ष का नाम सबसे पहले किस ग्रंथ में भारतीय भूभाग के लिए मिलता है? तो जैसा कि आपको पता है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा में जो प्रश्नों की प्रकृति होगी वो अति लघुत्तरीय होगी, तो इसलिए हमने इसमें विकल्पों को नहीं रखा है। सीधे सीधे प्रश्न आएंगे और मैं आपको उसका उत्तर भी बताता हुआ आगे बढ़ूंगा। पहला सवाल आ गया है, भारतवर्ष का नाम सबसे पहले किस ग्रंथ में भारतीय भूभाग के लिए मिलता है? तो इसका सही उत्तर होगा अष्टाध्यायी। ठीक है, अब आप कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि अष्टाध्यायी को किसने लिखा है। एक बहुत ही चर्चित ग्रंथ है और अक्सर सवालों में पूछा भी जाता है, तो आप कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रित मृदभांडों का प्रयोग सर्वप्रथम किस काल में किया गया? और इसका राइट आंसर है ताम्र पाषाण काल। कौन सा काल? ताम्र पाषाण काल। याद रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है हिस्ट्री का। सिंध क्षेत्र के बाहर किस स्थल की मुहर पर बाघ का चित्र मिलता है? किसका चित्र? बाघ का चित्र मिलता है। सही जवाब इसका होगा कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम चांदी का उल्लेख किस ग्रंथ में आता है? तो याद रखिएगा कि सर्वप्रथम चांदी का उल्लेख आता है अथर्ववेद में। किसमें आता है? अथर्ववेद। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें महाव्रत के रूप में क्या जोड़ा था? ठीक है, तो याद रखिएगा कि जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा चार महाव्रतों का प्रतिपादन किया गया था और उसमें महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत जोड़ा था। किसको? ब्रह्मचर्य को। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये सवाल, पूछा भी जाता है अक्सर। शिशुनाग वंश के शासक कालाशोक ने पाटलिपुत्र के अतिरिक्त मगध की राजधानी कहाँ पर स्थित की थी? यानी कि उसने एक राजधानी और बनाया था और सही जवाब इसका होगा वैशाली। कौन सा? वैशाली को। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि अशोक ने दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व मगध की गद्दी प्राप्त की थी, यानी कि मगध की गद्दी पर अशोक दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में बैठा था। लेकिन गद्दी पर बैठने से पहले अशोक एक राज्य का राज्यपाल था। आपको उस राज्य का नाम बताना है और यहाँ पर सही जवाब होगा अवंती। अवंती वर्तमान में उज्जैन का नाम है।
नेक्स्ट, किस इतिहासकार ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है? Very important question, very important, याद रखिएगा इसे। और जिस इतिहासकार ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है उसका नाम याद रखिएगा, उनका नाम था वी एस स्मिथ। क्या नाम था? V S Smith. हालांकि आपको इन सारे प्रश्नों के उत्तर लिखित रूप में इस पी डी एफ के अंत में मिल जाएंगे और ये पूरी पी डी एफ भी आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी, ठीक है। इसलिए आप लोग आराम से प्रश्नों को हल कीजिए और गेस कीजिए सही प्रश्नों के सही उत्तर क्या हो सकते हैं। उत्तर भारत के मंदिरों में शिखर निर्माण का पहला प्रमाण किस मंदिर में मिलता है? तो उत्तर भारत के मंदिरों में शिखर निर्माण का जो पहला प्रमाण मिलता है वो दशावतार मंदिर में मिलता है। कहाँ पे? दशावतार मंदिर। और दशावतार मंदिर है कहाँ पे? ये मंदिर जो है, है तो यू पी में, ललितपुर जिले में देवगढ़ में स्थित है। कहाँ पे? देवगढ़। देवगढ़ पड़ता है, ललितपुर जिला है उत्तर प्रदेश का। अब आ जाइए भूगोल के कुछ प्रश्न हैं। हब्बल अंतरिक्ष टेलीस्कोप ने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार एक दूरस्थ तारे की सतह की छाया भेजी थी। उस तारे का नाम बताइए। उस तारे का नाम बताना है आपको, और उसका नाम क्या था? बीटल ग्यूस। क्या नाम था? याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये पूछा जा सकता है, बीटल ग्यूस। नेक्स्ट, पृथ्वी अपने परिक्रमा पथ पर किस वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? तीस किलोमीटर प्रति सेकंड। ठीक है, पृथ्वी अपने परिक्रमा पथ पर सूर्य का चक्कर तीस किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से लगाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूर्य के धरातल का तापमान कितना है? Very important question. और इसको जो है लगभग छह हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर माना जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, भूगर्भ में ताप में वृद्धि का मुख्य कारण बताइए। और इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा दाब एवं नाभिकीय पदार्थों का विखंडन। दाब एवं नाभिकीय पदार्थों का विखंडन ही भूगर्भ में ताप में वृद्धि का मुख्य कारण माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, स्थल की ऊंचाई तथा महासागरों की गहराई को किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि किस वक्र के द्वारा? तो ये वक्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसको कहा जाता है उच्चतामितीय, उच्चतामितीय वक्र। ठीक है, उच्चतामितीय वक्र। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, समान खारेपन वाली जलीय स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसका जवाब क्या होगा? समलवण रेखा, क्योंकि ये समान खारेपन वाली जो है जलीय स्थानों को मिलाती है, इसलिए इसको कहते हैं क्या? समलवण। लवण का अर्थ आप जानते ही हैं, नमक से होता है, और नमक जो होता है वो खारा होता है, और इस रेखा को कहते हैं समलवण रेखा।
अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, भूकंप आने से पूर्व वायुमंडल में किस गैस की मात्रा बढ़ जाती है? और वो गैस है रेडॉन। इसी के अनुसार जो है जो वैज्ञानिक होते हैं वो गेस करते हैं कि भूकंप संभावित है, आ सकता है। भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार उन्नीस सौ चौबीस में किस पार्टी द्वारा दिया गया था? पॉलिटी के क्वेश्चन है। और जिस पार्टी ने दिया था उसका नाम था स्वराज पार्टी। ठीक है, क्या नाम था? स्वराज पार्टी, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का अस्थायी सदस्य किसे चुना गया? देखिए कुछ प्रश्न लगते सरल हैं लेकिन ये कठिन हो जाते हैं तब जब इसका सही उत्तर आपको पता नहीं होता है, और जब आप सरल प्रश्नों के गलत उत्तर दे के आते हैं तो आपकी मेरिट डेफिनेटली घट जाती है और आप चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाते हैं। इसलिए प्रश्न जो सरल हों उनके उत्तर गलत ना हो, इस बात का पूरा प्रयास आप लोग कीजिएगा। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का अस्थायी सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। किसको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की प्रस्तावना किस समिति के समक्ष प्रस्तुत की थी? किस समिति के समक्ष? तो उस समिति का नाम क्या था? मसौदा समिति। क्या, कौन सी समिति थी? मसौदा समिति। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की शक्ति किसमें निहित है? तो भारत की जनता में, जैसा कि आपको पता है। नेक्स्ट, कितने वर्षों तक भारत के बाहर रहने पर भारत की नागरिकता समाप्त हो जाती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूछा डेफिनेटली जाएगा और इसका सही जवाब होगा सात वर्ष तक अगर आप भारत से बाहर रहते हैं तो आपकी भारत की नागरिकता समाप्त कर दी जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अनुच्छेद तीन सौ क में संपत्ति के अधिकार का वर्णन है। संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए कि चौवालीसवें संविधान संशोधन कब हुआ था? चौवालीसवां जो संविधान संशोधन था वो हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में। तो इसे मूल अनुच्छेद इकतीस से हटा दिया गया और इसे जो है अध्याय इकतीस में, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ क के अंतर्गत एक सांविधिक संवैधानिक अधिकार के रूप में रखा गया है, यानी कि ये एक कानूनी अधिकार बना दिया गया है और इसे रखा गया है अनुच्छेद तीन सौ क में। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए कौन सी रिट दायर की जाती है? काफी इंपॉर्टेंट है और इसका सही जवाब होगा हेबियस कार्पस। ठीक है, हेबियस कार्पस ये एक रिट है जो कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए दायर की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के लिए ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान है? तो याद रखिएगा ये है अनुच्छेद चालीस, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे संबंधित सवाल अक्सर जो है पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस में श्री मन्नारायण ने भारत के नियोजित विकास के लिए एक योजना निर्मित की थी। इस योजना को किस नाम से जाना जाता है? तो इस योजना को गांधीवादी योजना के नाम से जाना जाता है। किस योजना से? गांधीवादी योजना। ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस जनवरी सॉरी जनवरी उन्नीस सौ पचास में प्रख्यात समाजवादी नेता जयप्रकाश नारायण ने भारत के नियोजित विकास के लिए कौन सी योजना प्रस्तुत की थी? तो ये जवाब भी इसका याद होना चाहिए आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, और इसका सही उत्तर होगा सर्वोदय योजना। ठीक है, जनवरी उन्नीस सौ पचास में प्रख्यात समाजवादी नेता जयप्रकाश नारायण ने भारत के नियोजित विकास के लिए सर्वोदय योजना को प्रस्तुत किया था। दसवीं पंचवर्षीय योजना को अब तक की सबसे सफल योजना की संज्ञा दी जाती है। यह योजना किस आधारभूत मॉडल पर आधारित थी? तो याद रखिएगा ये जो योजना थी वह व्यापक आगत निर्गत मॉडल, ठीक है, याद रखिएगा आगत और निर्गत मॉडल पर आधारित था। तो ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और भी याद रखना आप कि जो दसवीं पंचवर्षीय योजना है उसको अब तक की सबसे सफल पंचवर्षीय योजना की संज्ञा भी दी जाती है। नेक्स्ट है, पहली बार वैज्ञानिक रूप से भारत की आय का अनुमान लगाने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इनका नाम था V K R V Rao, V K R V Rao. और ये अनुमान उन्होंने व्यक्त किया था उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, याद रखना इसको कि पहली बार वैज्ञानिक रूप से भारत की आय का अनुमान लगाने वाले व्यक्ति का नाम था V K R V Rao. अब आ जाइए साइंस के कुछ क्वेश्चन हैं। वातावरण में ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो वातावरण में ध्वनि को नापने की जो इकाई है उसे डेसिबल कहा जाता है और एक्सप्रेस किया जाता है डी बी से। ठीक है, अगला प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण बल क्षेत्र बल का उदाहरण है, घर्षण बल संपर्क बल का उदाहरण है, बल किसका गुणनफल है? तो बल F equal to M A, यहाँ पर एम क्या हो गया? मास यानी कि द्रव्यमान, और ए यानी कि त्वरण, एक्सेलरेशन। तो आपका जो बल होता है ये द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है। ठीक है, तो बल किसका गुणनफल है? द्रव्यमान और त्वरण का। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा में कितनी वृद्धि हो जाएगी? तो जैसा कि आपको पता है कि गतिज ऊर्जा that is known as K, kinetic energy का फॉर्मूला क्या होता है? हाफ एम we square. ठीक है, अब यहाँ पे बात की जा रही है कि अगर v को दुगना कर दी जाए तो half M two V square, अब इसको हम कर देंगे कैंसिल इससे। यहाँ पे देख रहे हैं आप कि वन we square, और इसको जब आप ब्रैकेट को खोलेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर we square, यानी कि गति जो दुगना करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी चार गुना बढ़ जाती है। ठीक है, तो अगर वस्तु का वेग चार गुना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा जो होती है वो चार गुना हो जाती है। अगला सवाल है, प्रकाश के तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जवाब इसका होगा हाइगेंस ने, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला है, एक्स तथा गामा रेज किस प्रकार की किरणें हैं? तो एक्स और जो गामा रेज है ये जो वैद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, बिजली के बल्ब में कौन सी गैस होती है? तो बिजली के बल्ब में भरी जाती है आर्गन। आर्गन एक अक्रिय गैस के रूप में जानी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आ गया आपके सामने, संयुक्त राष्ट्र का नाम किसने सुझाया था? तो याद रखना कि संयुक्त राष्ट्र का नाम जो होता है अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन, जिनको आप एफ रूजवेल्ट के नाम से भी जानते हैं, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने सुझाया था। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, महासभा संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र अंग है। महासभा का अधिवेशन न्यूयॉर्क में शुरू होता है, लेकिन कब, ये सवाल है। तो याद रखना कि प्रतिवर्ष सितंबर के तीसरे मंगलवार से शुरू होता है महासभा का अधिवेशन, कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, दो संख्याओं में आठ और पाँच का अनुपात है, यानी कि एट रेशियो फाइव। यदि बड़ी संख्या छोटी संख्या से सत्ताईस अधिक है तो दोनों संख्याओं का योग क्या होगा? चलिए हम इसको solve कर देते हैं आपके लिए। यहाँ पर सबसे पहले मान लेते हैं सबसे छोटी संख्या, तो यहाँ पर सबसे छोटी संख्या होगी मान लीजिए यक्स, और इसके बाद जो बड़ी संख्या होगी वो क्या होगी, यक्स प्लस ट्वेंटी सेवन, जैसा कि आप जानते हैं। और इसका जो रेशियो है वो रेशियो क्या होगा, यहाँ पे बड़ी संख्या अगर पाँच है और सॉरी बड़ी संख्या अगर पाँच गुना है तो छोटी आठ गुना है, तो छोटी संख्या जो है वो पाँच गुना है। तो इस तरीके से आप इसका एक रेशियो स्थापित कर लेंगे। अब इसका आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका आठ यक्स बराबर पाँच यक्स और पाँच गुणे सत्ताईस, ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस, ठीक है। और अब क्या करेंगे आप, पक्षांतर कर देंगे, आठ एक्स में से पाँच इसको हटाएंगे आप, बचेगा कितना यहाँ पे तीन एक्स बराबर एक सौ पैंतीस। एक्स की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी आपको, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी आपकी पैंतालीस। तो ये हो गई आपकी छोटी संख्या। अब प्रश्न कह रहा है कि जो बड़ी संख्या है वो छोटी संख्या से सत्ताईस अधिक है, यानी कि जो बड़ी संख्या होगी उसको अगर हम याद करें तो इसमें सत्ताईस को ऐड करना होगा और जो दूसरी संख्या होगी वो हो जाएगी सेवेंटी टू। अब यहाँ पे दोनों संख्याओं का योग ज्ञात करना है, यानी कि पैंतालीस और बहत्तर को आपको ऐड कर देना है, और जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपका उत्तर आएगा वन वन सेवन, यानी कि एक सौ सत्रह। तो इस तरीके से आप इसे ज्ञात कर सकते हैं।
अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित अक्षरों में से किस भारतीय शहर का नाम बन जाएगा? R S A R T I A M, ठीक है, और इससे बन सकता है जो शहर, उसका नाम क्या होगा? Amritsar, A M R I T S A R, Amritsar. अगला सवाल, कपिल को बताते हुए शिल्पा ने कहा कि उनकी माता का भाई मेरे पुत्र आशीष का पिता है। मतलब कपिल को बताते शिल्पा कहती है कि कपिल की माता का भाई, कपिल की माता का भाई मेरे पुत्र आशीष का पिता है। कपिल का शिल्पा से संबंध क्या होगा? तो कपिल जो होगा वो और शिल्पा के बीच में भांजा होगा कपिल शिल्पा का। जापानी मूल के किस ब्रिटिश लेखक को पाँच अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई और इनका नाम क्या था? काजुओ इशिगुरो। क्या नाम था? काजुओ इशिगुरो, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो MODEL PAPER था यहीं पे समाप्त होता है और इसके आगे के बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जिसका ज्ञान होना आपके लिए बेहद ही आवश्यक है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें कर लें और साथ ही साथ जो भी जो है MOCK TEST यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल करवाया जाता है उसमें आप दैनिक रूप से हिस्सा लेते रहें और आपकी एक अच्छी और बेहतरीन तैयारी इस तरीके से हो जाएगी और निश्चित रूप से आप परीक्षा में सबसे अधिक अंक हासिल कर पाएंगे, इस बात का भरोसा रखिएगा। देखिए अगर ये पीडीएफ देखिए यहाँ पे उत्तरमाला दे दी गई है और ये पूरी पीडीएफ मैं शेयर कर रहा हूँ अपने टेलीग्राम चैनल पर। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है फ्रेंड्स उसका नाम है T dot me study with Gyan Prakash, यानी कि टेलीग्राम को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा और आप जो है एट the rate लगा के स्टडी विद ज्ञान प्रकाश पे आप सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। अदरवाइज आप इस जो लिंक दिया गया है इस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप टेलीग्राम जो व्हाट्सएप की तरह एक ऐप होता है उसको पहले इंस्टॉल करना होगा आपको, उसके बाद आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसी चैनल पे आपको ये सारी पीडीएफ और बहुत सारी इंपॉर्टेंट बुक्स, मैगजीन्स, न्यूज और वॉइस इनपुट्स भी आपको प्राप्त होते रहेंगे। तो इसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अगर आप कोई चेंज चाहते हैं तो कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।